मैं मीसा दी के परिवार के लोगों को मैं उसी रिश्ते से बुलाता हूं जिस रिश्ते से तेजस्वी या तेज प्रताप बुलाते हैं। अलग बात है। मुझे तकलीफ कहां से हुई कि उस मंच में मेरा छोटा भाई खड़ा था, तेजस्वी खड़े थे उस मंच। My father was always accused, उनके ऊपर एलिगेशन भी यही लगते थे कि वो परिवार को बहुत ज्यादा प्राथमिकता देते हैं, बट वहीं पे ये परिवार मिसाल भी रहा।
वीडियो वायरल हुआ, Tejashwi Yadav मंच पर हैं और नीचे कार्यकर्ता गाली गलौज कर रहे हैं, और इस पर मुझे जो लगता है कि कम से कम कहीं से किसी बड़े नेता अगर मंच पर हैं तो एक विरोध आना चाहिए था। इस तरह की वो वीडियो मैंने नहीं देखा, पूरा वीडियो हो सकता है शायद हो उसमें।
वो विरोध आया नहीं, इसी बात की तकलीफ मुझे भी है। ठीक है, किसी ने कुछ कहा, अलग बात है। मुझे तकलीफ कहां से हुई कि उस मंच में मेरा छोटा भाई खड़ा था, तेजस्वी खड़े थे उस मंच पर, और तेजस्वी से मेरा वो रिश्ता रहा है। हम दोनों के पिता आज राजनीतिक हम लोग अलग-अलग खेमे में एक तरफ है, बट इसके लिए हम एक दूसरे के परिवार को गाली तो नहीं देंगे ना। उस मंच पर तेजस्वी मौजूद थे, उनके सामने जिस तरीके से मेरे परिवार के लोगों के लिए बातें कही गई, मेरी माँ बहन को लेकर जिस तरीके से बातें कही गई, मैं ईमानदारी से बोलता हूँ आदर्श भाई, अगर मेरे सामने कोई तेजस्वी जी के परिवार के लिए, आदरणीय राबड़ी जी के लिए, राबड़ी देवी जी के लिए, आदरणीय मेरी बहनों के लिए कोई कुछ बोलेगा, मैं मुंह तोड़ जवाब दूंगा उसको, मैं नहीं बर्दाश्त करूंगा। मेरी राजनीति एक तरफ है, बट वो मेरा परिवार है। मेरे पिता के समकक्ष रहे हैं लालू जी, उनके साथ उन्होंने काम किया है। दोनों परिवार का एक गहरा संबंध रहा है। बचपन मैंने तेजस्वी ने मैंने साथ गुजारा। ऐसे में वो मेरे ही परिवार के लोग नहीं, वो तेजस्वी के भी परिवार के लोग हैं। तेजस्वी जी ने खुद कई बार मर्यादा को तोड़ा, मेरे जीजा जी के बारे में भी बातों को बोलकर। मैंने तब भी कहा कि वो मेरे जीजा नहीं, आपके भी जीजा हैं और हैं। मैं मीसा दी के परिवार के लोगों को मैं उसी रिश्ते से बुलाता हूं जिस रिश्ते से तेजस्वी या तेज प्रताप बुलाते हैं, तो वो रिश्ता रहा है। ऐसे में उनके सामने ये सारी बातें बोली जा रही हैं और उन्होंने एक शब्द नहीं बोला। इस बात की तकलीफ है मुझे, मतलब मैं दुखी हूं, मतलब आक्रोश तो मैं क्या ही बोलूं। और, और ये कहीं ना कहीं आपको गलत छवि में दिखाता है और ये उसी जंगल राज की याद दिलाता है। आप उस छवि से आप बाहर निकलने का प्रयास कर रहे हैं। नब्बे के दशक में इसी तरीके से माँ, माँ, माँ बहन बेटियों को गाली दी जाती थी, वही जंगल राज कहलाया गया। आप उस छवि से निकलने का प्रयास कर रहे हैं तेजस्वी, तो आपको इस पे स्टैंड लेना चाहिए था और आप नहीं स्टैंड लेकर आप, आप तो वो हैं जिन्होंने अपने पिता तक की तस्वीर को हटा दिया था 2020 के चुनाव में, क्योंकि आप एक नई छवि अपनी बनाना चाह रहे थे। बट ये घटनाएं उदाहरण है उसी तरीके की राजनीति का जिस तरीके की राजनीति से डर कर नब्बे के दशक में लोगों ने पलायन किया था। और ऐसे में जो विपक्ष की प्रत्याशी हैं वो भी उसी मंच पर थी। भाई आप भी किसी की बेटी हैं, आप भी किसी की बहन हैं, ऐसे में एक महिला होने के नाते एक महिला को गाली दी जा रही है आपके सामने, आप कैसे बर्दाश्त कर रही हैं? खैर, मैं इस पे मैं कोई कार्रवाई नहीं कर रहा, मैं कोई एक्शन नहीं ले रहा, बट हाँ मैं हूं दुखी। और ये बात मुझे पीड़ा देती है कि मेरे परिवार के लोग थे वहां पर और उनके सामने मेरे ही परिवार को गाली दी जा रही थी और वो लोग खामोश रहे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।